अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही यूनिक तरीके से Milkshake की रेसिपी बनाना बताएंगे। ये बहुत ही healthy और yummy होते हैं, इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो देरी ना करते हुए चलिए देख लेते हैं फटाफट से हमने कैसे बनाया है। यहाँ मैंने सात से आठ चीकू लिए हैं, चीकू को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और चार से पाँच केला मैंने लिया है। तो सबसे पहले हम केले के छिलके को निकाल लेंगे। तो केला का छिलका मैंने निकाल लिया है। अब चीकू के ऊपर जो दाग धब्बे हैं उसको भी हम निकाल देंगे। चीकू को कट करेंगे और जो बीज हैं उसको निकाल देंगे और बीच में जो वाइट वाला पार्ट होता है उसको भी हम निकाल देंगे। इसी तरह से सारे चीकू भी साफ़ कर लेंगे। तो केला भी मैंने छील लिया है और चीकू को भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। सबसे पहले केले को काट लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। तो केला मैंने इस तरह से काट लिया है। अब एक मिक्सी का जार लेंगे। तो सबसे पहले चीकू ऐड करेंगे जार में। चीकू को हम आधा ही ऐड करेंगे, चीकू हमारे ज़्यादा हैं तो हम दूसरे शिफ्ट में इसे ग्राइंड करेंगे। आधा केले को भी ऐड कर देंगे, बाकी के हम बाद में ग्राइंड करेंगे। एक कटोरी मैंने शुगर लिया है, चीनी, चीनी को भी हम आधा ही ऐड करेंगे। तो आधा कटोरी चीनी भी मैंने ऐड कर दिया है। दस से पंद्रह दाने बादाम मैंने लिए हैं, आधे बादाम को भी हम ऐड कर देंगे। और दस से बारह दाने काजू मैंने लिए हैं, आधा काजू को भी मैंने ऐड कर दिया है। और छः इलायची मैंने लिया है, इलायची का हम दाना लेंगे, छिलके को हम नहीं लेंगे, मैंने सिर्फ दाना ही लिया है। ये दो गिलास के करीब मैंने दूध लिया है, दूध एक गिलास हम अभी ऐड करेंगे, बाकी के हम बाद में यूज़ करेंगे। अब जार का ढक्कन लगाकर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखें, इस तरह से मैंने इसे बारीक पीस लिया है। ग्राइंड किए हुए शेक को हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो शेक को मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है और जो बाकी के बचे हुए हैं केले और चीकू, इन सभी को भी हम इसी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। जो जो मैंने आधा आधा बचा कर रखे थे सभी को मैंने ऐड कर दिया है। आपके जार बड़े हैं तो एक साथ में ही ग्राइंड कर सकते हैं सभी को। तो इनको भी मैंने बारीक पीस लिया है। अब इसे भी हम उसी बाउल में निकाल लेंगे। तो अब ये हमारे शेक तैयार हो चुके हैं। हमारे बर्तन छोटे पड़ रहे हैं तो हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो शेक को मैंने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। अभी हमारे शेक बहुत ठीक लग रहे हैं तो हम एक गिलास दूध और ऐड कर देंगे। दूध को मिक्स कर लेंगे। दूध को मैंने रूम टेम्परेचर ही लिया था। अभी भी ये ज़्यादा गाढ़े लग रहे हैं तो थोड़े से दूध हम और ऐड कर देंगे। शेक में मैंने टोटल पूरे तीन गिलास दूध ऐड किए हैं। और आप चाहें तो Milkshake को अपने हिसाब से गाढ़ा या पतला कर सकते हैं। और ये मैंने थोड़े से आइस क्यूब बर्फ़ लिए हैं। अब चलते हैं इसकी असेंबलिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम ग्लास में आइस क्यूब डालेंगे। तो आइस क्यूब मैंने ग्लास में डाल दिया है। अब शेक को ऐड करेंगे।
तो Milkshake भी मैंने ग्लास में डाल दिया है, थोड़े से काजू बादाम से ऊपर से गार्निशिंग कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी ये Milkshake की रेसिपी कैसी लगी है? अगर थोड़ी बहुत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इस शेक की रेसिपी को हमारे तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही मज़े के बनते हैं और साथ साथ healthy भी उतने ही हैं। तो फ्रेंड्स, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो काजू बादाम से मैंने गार्निशिंग भी कर दी है। तो अब ये हमारे चीकू और Banana milk shake की रेसिपी तैयार हैं। और ये हमारे बनाना Chikoo Milk Shake की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।